तो नमस्कार दोस्तों दोस्तों एक और डायबिटीज़ के वीडियो में आपका स्वागत है और आज हम एक आटा बनाने वाले हैं। मैं खुद बनाऊंगा घर पर लो ग्लाइसेमिक लोड का आटा, जिसकी चपातियां खा के आपके शुगर पर कोई विशेष फर्क नहीं पड़ेगा। आटा मैं खुद तैयार करूंगा, चीज़ें मैंने रखी हुई है जो आपको दिखाऊंगा कौन-कौन सी चीज़ें हैं। उसके बाद में इस आटे से बनी चपातियां खाने के बाद मेरा खुद का ब्लड शुगर भी आपको दिखाऊंगा कितना फ़र्क पड़ता है। तो चलिए पहले मैं आपको चीज़ें दिखा देता हूं कौन-कौन सी चीज़ें मैं इस आटे में यूज़ करने वाला हूं। तो दोस्तों इस आटे में हम पांच चीज़ें यूज़ करेंगे। सबसे पहले तो हम ये चने की दाल है, ये सारी हमने ढाई ढाई सौ ग्राम ली है, चने की दाल है। उसके बाद में ये मसूर की दाल है, उसके बाद ये मूंग की दाल है, ये भी ढाई सौ ग्राम है, मसूर की भी ढाई सौ ग्राम है। और ये पीनट्स, मूंगफली, कच्ची मूंगफली के दाने हैं, ये भी ढाई सौ ग्राम है। और ये सोयाबीन की दाल है दोस्तों। दोस्तों ये दाल हमने सौ ग्राम रखी है क्योंकि ये बराबर क्वांटिटी में हमने ये दाल इसलिए नहीं रखी कि सोयाबीन की दाल का थोड़ा टेस्ट अलग होता है और ये थोड़ा पेट खराब कर देती है, इसलिए इसकी क्वांटिटी हमने कम रखी है। अगर आप चाहें तो इसकी ढाई सौ ग्राम रख सकते हैं, या फिर बाकी चीज़ों की क्वांटिटी अगर आप आधा आधा किलो रखेंगे, बढ़ा के रखेंगे तो इसकी ढाई सौ ग्राम रख सकते हैं, यानी इसकी क्वांटिटी थोड़ी कम रखनी है। अब ये पांच चीज़ें हमारे पास है, इनको मिक्स करके हम आटा बनाएंगे। लगभग एक किलो के आसपास आटा बन जाएगा, एक किलो सौ ग्राम के आसपास, क्योंकि ये सौ ग्राम सोयाबीन भी है। दोस्तों ये कच्ची मूंगफली है, इसके अंदर नमी है, तो इनको आटा बनाने से पहले हम तवे के ऊपर गर्म कर लेंगे, रोस्ट थोड़ा सा इसको भून लेंगे ताकि इसकी जो नमी है वो निकल जाए। और ध्यान रखने की बात यह है दोस्तों, जो ये फाइबर है, ये जो छिलका है, इसके साथ ही इसका आटा बनाएंगे, इसको अलग हम नहीं करेंगे। तो दोस्तों यहाँ पर हम मूंगफली को थोड़ा सा रोस्ट कर रहे हैं और रोस्ट होने के बाद में ये थोड़ा इनमें नमी ख़त्म हो जाती है, लेकिन इनको पीसने से पहले थोड़ा ठंडा कर लीजिएगा दोस्तों। और दोस्तों ये है हमारी मशीन आटा पीसने की। इसके अंदर हम अभी दाल का आटा पीसेंगे और उसके बाद में आपको रोटी बना के और खा के दिखाएंगे कि उसकी चपाती से कितना शुगर बढ़ता है। अभी दोस्तों जो आटा मैं बना रहा हूँ ये प्योर दाल का है, इसमें सोयाबीन है, मूंग है, मसूर है और इसके अलावा चने की दाल है और मूंगफली है। ठीक है, तो ये जिनका शुगर बहुत ज़्यादा हाई हो जाता है रोटी खाने के बाद उनके लिए है। अगर किसी का शुगर इतना ज़्यादा हाई नहीं होता, वो गेहूं भी अगर इसमें मिलाना चाहें ढाई सौ ग्राम, तो एक आटा हम फिर बनाएंगे, उसमें हम गेहूं भी इसमें ऐड करेंगे, ढाई सौ या आधा किलो गेहूं हम इसमें ऐड करेंगे। उसके बाद वो रोटी भी खा के दिखाएंगे कि उससे कितना शुगर पे फ़र्क पड़ेगा। जिनका शुगर ज़्यादा नहीं बढ़ता वो गेहूं मिला सकते हैं, ठीक है। जिनका ज़्यादा बढ़ता है, हाई रहता है, वो दाल का ही आटा बनाएं, वो गेहूं ना मिलाएं। कई लोग बोलते थे पहले जब मैंने बताया था कि इसमें आप बादाम भी मिला लें। तो कई लोग बोलते थे सर बादाम बहुत महंगे होते हैं, हम अफोर्ड नहीं कर सकते। तो भाई चलो हमने बादाम हटा दिए हैं इसमें से, तो अब दाल तो आप अफोर्ड कर सकते हो ना। अब ये एक किलो आटा बन जाएगा, ये तीन से चार दिन आपका चल जाएगा। दो चपाती खाओ, तीन खाओ, और बड़ी पौष्टिक चपाती भी बनेगी। तो चलिए अभी हम इससे पीस लेते हैं। ये मशीन है, इसको पहले मैं साफ़ करूँगा अभी, क्योंकि इसमें गेहूं पीसे हुए थे। उसके बाद में हम दाल पीसेंगे। तो दोस्तों फाइनली हमारा दाल का आटा पीस के तैयार हो गया है, जो कि ये रखा हुआ है। ये बिल्कुल एकदम अच्छा सा दाल का आटा तैयार हो गया है, बिल्कुल पीस के। और हमने चपातियाँ भी बना ली है इसकी। ये एक चपाती जो है इस प्लेट के अंदर, ये प्योर दाल के आटे की चपाती है, ठीक है। और जो दूसरी प्लेट्स में ये जो चपाती है, इसके अंदर हमने गेहूं का आटा भी ऐड किया है, यानी कि ये जो दाल का आटा है, इस आटे के अंदर हमने गेहूं का आटा ऐड किया है। क्योंकि दोस्तों कई बार क्या होता है, प्योर दाल की चपाती अगर आप बनाएंगे इस टाइप की, तो ये बनाने में बड़ी मुश्किल होती है, टूटती है, ठीक है। तो फिर उसमें हमने गेहूं का आटा ऐड कर लिया और ये वाली चपाती भी हमने बनाई है। तो इसमें गेहूं का आटा कितना है दोस्तों, ये मैं बता देता हूँ, फिफ्टी परसेंट। जितना आटा आप ये लेंगे दाल वाला आटा, उतनी ही क्वांटिटी में आप गेहूं का आटा भी मिला लेंगे, तो उसका ग्लाइसेमिक लोड भी कम हो जाएगा। तो हम दो तरह से वीडियो की टेस्टिंग करेंगे, हमारी शुगर की टेस्टिंग करेंगे। पहले तो हम ये रोटी खाएंगे पहली वीडियो में, प्योर दाल की, ठीक है। और उसके बाद जो मेरी अगली वीडियो आएगी उसमें मैं ये फिफ्टी परसेंट जो गेहूं का आटा हमने इसमें ऐड किया है, ये वाली रोटी खाएंगे। और फिर हम देखेंगे कि दोनों में कितना फ़र्क आता है, कि शुगर कितनी इंक्रीज होती है ये रोटी खाने के बाद में। इन रोटियों को हम सब्जी के साथ नहीं खाएंगे दोस्तों, क्योंकि हमें सिर्फ रोटी का ग्लाइसेमिक इंडेक्स और शुगर देखना है, तो इसको हम सलाद के साथ खाएंगे। तो सलाद के साथ खा के हम देखेंगे कि हमारा शुगर कितना इंक्रीज होता है। साथ में मैं बटर ज़रूर लगाऊंगा, ये जो मक्खन है मक्खन मैं ज़रूर लगाऊंगा, और हर वीडियो में बोलता हूँ मक्खन लगा के आप रोटियाँ खाइए। तो पहले इस रोटी के साथ टेस्ट करते हैं। तो चलिए दोस्तों, पहले ये हमने स्पेशल दाल के आटे से जो रोटी बनाई थी, इसका टेस्ट करते हैं कि इसको खाने के बाद में ब्लड शुगर कितना आता है। तो पहले हम रैंडम ब्लड शुगर अपना चेक कर लेते हैं कि रैंडम अभी क्या है। अभी मेरा खाली पेट नहीं है, रैंडम में चेक कर रहा हूँ, तो टाइम दिखा देता हूँ, बारह दस, ठीक है। तो अभी हम पहले एक बार जांच कर लेते हैं कितना आता है। ग्लूकोमीटर रेडी है, ये ब्लड आ चुका है दोस्तों, और अब करते हैं ग्लूकोमीटर में इसको टेस्ट। दोस्तों 105 की रीडिंग आई है। अभी इसका स्क्रीन थोड़ा ज़्यादा ब्राइट है तो थोड़ा स्क्रीन को बुझ जाने देते हैं, डिप हो जाने देते हैं। उसके बाद में 105 अभी रैंडम आया है।
हाँ, ये देखिए, चलिए, और अभी जो टाइम हुआ है वो हुआ है बारह बज के बारह मिनट, ठीक है। तो ये खाते हैं और खाने के बाद दो बजे दोबारा से एक बार शुगर जांच करेंगे। तो चलिए पहले इसको शुरू करते हैं। बिल्कुल बाजरे के जैसी रोटी बनी है दोस्तों, ये सलाद के साथ मैं खाने वाला हूँ। और एक रोटी का हम टेस्ट करेंगे, एक रोटी खाने के बाद में क्या रिजल्ट आता है। अभी जो रिजल्ट हमारा आया था वो एक सौ पाँच आया था। सलाद के अंदर टमाटर और प्याज है दोस्तों। रोटी के ऊपर मैंने बटर लगा रखा है, घी, देसी घी। खाने में बहुत टेस्टी बनती है रोटी, लेकिन बनाने में बड़ा दिक्कत आता है क्योंकि गेहूं नहीं है तो रोटी टूटती है। दोस्तों एक रोटी हमने फिनिश कर दी है और हमारा जो रोटी खाने से पहले की जो रीडिंग थी एक सौ पाँच थी, ठीक है, ये रैंडम थी, मैंने खा रखा था कुछ पहले थोड़ा सा हल्का फुल्का। दो बजे हम आपसे फिर मिलेंगे और दो बजे फिर हम हमारा शुगर चेक करेंगे कि एक रोटी दाल के आटे की एक रोटी खाने के बाद में कितना शुगर इंक्रीज होता है। चलिए तो लीजिए दोस्तों, दो घंटे हो चुके हैं और अभी दो बज के आठ मिनट हुए हैं। बारह बज के दस मिनट पे हमने दाल की रोटी खाई थी और अब हम देखते हैं कि उसके बाद हमारा शुगर में कितना फ़र्क पड़ा है। जो पहले शुगर आया था, जो हमने खाया था वो आया था एक सौ पाँच। इसके अंदर है ये ग्लूकोमीटर रीडिंग रखता है स्टोर करके, तो इसमें पता लग सकता है, पीछे तक का रिकॉर्ड रहता है। तो एक सौ पाँच आया था। अब हम फिर चेक करने वाले हैं कि दाल की रोटी खाने के बाद हमारा ग्लूकोज कितना बढ़ा है। चलिए दोस्तों, रोटी बड़ी टेस्टी थी, बनाने में ज़रूर थोड़ी प्रॉब्लम आती है क्योंकि टूटती है, इस प्योर दाल की रोटी टूटती है, लेकिन टेस्टी बड़ी थी। बहुत से मिनरल्स, विटामिन्स और उसके अंदर क्योंकि पीनट्स भी है तो ऑयल और फैट वगैरह सब कुछ मिलता है। इंडेक्स उसका जो है ग्लाइसेमिक वो बहुत कम होता है, लो ग्लाइसेमिक इंडेक्स की होती है, तो आप बना के खा सकते हैं।
वो स्टिप तो लगा ही ना है अभी, प्रिक पहले कर लिया, स्टिप हमने निकाला नहीं है। ये स्टिप ब्लड आ चुका है दोस्तों। अभी करते हैं इसको ग्लूकोमीटर पे टेस्ट। ओह एरर, स्टिक खराब, दूसरी निकालते हैं क्योंकि दोस्तों ये स्टिक निकालने में थोड़ी सावधानी बरतनी पड़ती है। इस पे अगर इसके सेंसर पे अगर आपकी फिंगर टच हो जाए तो फिर वो काम नहीं करती, और वही मुझसे गलती हो गई थी, सेंसर के ऊपर इसका मेरा फिंगर टच हो गया था। इस स्टिप के पीछे सेंसर होते हैं ये ऊपर, इन पे अगर आपकी फिंगर टच हो गई तो ये फिर काम नहीं करेगी। और दोस्तों ग्लूकोमीटर में स्ट्रिप ही महंगी होती है, तो बड़ी कॉस्टली होती हैं ये। इस मतलब नाइन्टी परसेंट जो कॉस्ट होती है वो इसी की होती है। अब देखते हैं ब्लड आ रहा है या दोबारा प्रिक करना पड़ेगा, दोबारा करना पड़ेगा। कई कई बार क्या ब्लड कम आता है तो कम क्वांटिटी में ब्लड लगता है, तब भी वो मशीन काम नहीं करती, इसलिए ब्लड भी अच्छी खासी क्वांटिटी में आना चाहिए। हाँ, अभी रीडिंग शुरू हो गई है। पहले 105 आई थी, अब देखते हैं कितना आती है, 126। ये देखिए दोस्तों 126। अभी ये बहुत ज़्यादा चमक इसमें है तो इसकी चमक थोड़ी ख़त्म हो जाती है, उसके बाद हम देखते हैं कितना आती है। हाँ 126। तो ये एक दाल की रोटी खाने के बाद में जो फिगर आया है वो इतना आया है, पहले 105 थी, यानी कि 20 बढ़ा है एक रोटी खाने के बाद में 20, ए, शुगर का 20 पॉइंट का इसमें फ़र्क आया, 21 पॉइंट का, 126 है जो नॉर्मल है। अब दोस्तों इसी वीडियो में हम एक और डाइट को प्लान करने वाले हैं, क्योंकि इसी को हम रैंडम मान लेते हैं, ठीक है, क्योंकि 2 घंटे पहले हमने रोटी खाई थी अब दो घंटे हो चुके हैं तो ये रैंडम मान लेते हैं एक सौ छब्बीस को। और ये जो दूसरी रोटी थी तो ये दूसरी वही रोटी थी जिसमें हमने गेहूं का आटा मिक्स किया था, ठीक है। तो इसमें दाल है फिफ्टी परसेंट दाल का आटा और फिफ्टी परसेंट गेहूं का आटा है। तो एक सौ छब्बीस को रैंडम मानते हुए हम, क्योंकि दो घंटे पहले हमने खाया था तो वो तो हजम हो गया, एक सौ छब्बीस को रैंडम मानते हुए अब हम ये डाइट खाते हैं। और ये डाइट खाने के बाद हम देखते हैं कि जो मिक्स वाला आटा है इसमें कितना फ़र्क आता है, क्योंकि इसमें इक्कीस पॉइंट का फ़र्क आया था, इसमें कितने पॉइंट का फ़र्क आता है। लेकिन दोस्तों ये वीडियो ज़्यादा लॉन्ग हो जाएगी, लंबी हो जाएगी, तो जो इस रोटी वाली वीडियो है कल शाम को सात बजे चैनल पर डालूंगा, तो ये वीडियो आपको कल देखने को मिलेगी, तो कल आप इस वीडियो को देखिएगा। इस वीडियो में इतना ही। अब अपने दोस्त राजवीर को दीजिए इजाज़त। जय हिंद, नमस्कार।